Hello everyone, welcome to our YouTube channel Civilstap Himachal. तो कल मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने नोटिफिकेशन के बारे में बोला था कि जो अपना HP Police Sub-Inspector है इसकी नोटिफिकेशन आउट हो चुकी है, जिसमें 28 वैकेंसीज का जिक्र हुआ है। तो उसमें एक एज लिमिट के बारे में भी बोला गया था जिसमें 21 टू 26 कहा गया था एज लिमिट के बारे में, तो वो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुई है। काफ़ी स्टूडेंट्स कमेंट्स भी कमेंट भी कर रहे थे कि हमें एज रिलैक्सेशन मिलनी चाहिए, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। 21 टू 26 एज लिमिट है, प्लस उसका बेस ईयर कौन सा होगा या बेस मंथ कौन सा होगा वो अभी डिफाइंड नहीं है बिल्कुल भी। यानी कि जो स्टूडेंट जो बॉर्डर लाइन पे हैं, जो 21 साल के हुए हैं अभी, जहाँ जो 26 साल के हो चुके हैं, तो वो प्लीज दो दिन वेट करें। जब ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी तो उसमें लिखा होगा कि जो डेट ऑफ बर्थ है वो एज ऑन 1/1/2022 है या फिर 1 अगस्त 2022 है। दो बेस मंथ माने जाते हैं बेसिकली, या तो जनवरी से काउंट होती है हमारी डेट ऑफ बर्थ या फिर अगस्त से काउंट होती है। तो वो आ जाएगी, उसके बाद ही हम ये डिसीजन ले पाएंगे कि कौन एलिजिबल है और कौन नहीं है। थर्टीएथ को I think full notification मिल जाएगी जिसमें सिलेबस वगैरह सारा कुछ डिटेल्ड मेंशन होगा, ठीक है। तो तब तक के लिए आप थोड़ा टेंशन फ्री रहिए। लेकिन जो स्टूडेंट जिनकी एज 22 है, 23, 24, 25 है, वो अभी से अपनी प्रेपरेशन शुरू कर सकते कर सकते हैं। और जिनको जो बॉर्डर लाइन पे भी है ना, वो भी प्रेपरेशन तो शुरू कर ही सकते हैं, ठीक है ना। तो थर्टीएथ तीन दिन रहे, I think twenty seven आज डेट है, तो तीन दिन में आपका प्रॉपर नोटिफिकेशन भी आ जाएगा, तो सारे डाउट्स आपके वही क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। प्लस सिलेबस के बारे में भी काफी स्टूडेंट्स को डाउट है कि इसमें क्या सिलेबस रहेगा क्या नहीं रहेगा, उसका लेवल क्या होने वाला है। तो मैं पहले ही क्लियर कर दे, दे, देना चाहता हूं कि जो सब इंस्पेक्टर की पोस्ट होती है इसका जो लेवल होगा ये क्लरिकल से ज्यादा होगा। अभी जो एचपी सेक्रेटरीट का पेपर हुआ तो उसमें जो लेवल ऑफ क्वेश्चंस थे उससे ज्यादा लेवल ही होने वाला है, उससे ज्यादा ही फ्रीक्वेंसी रहने वाली है लेवल की HP Sub-Inspector के पेपर में, ठीक है। प्लस इसमें ये कभी नहीं सोचना आपने कि मैं हिंदी मीडियम का स्टूडेंट हूं तो मुझे हिंदी में ही करना है सब कुछ, या मैं इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट हूं तो मुझे इंग्लिश में ही करना है सब कुछ। इसमें जो सेकंड पेपर होता है वो डिस्क्रिप्टिव रहेगा, यानी कि उसमें इंग्लिश भी आएगी, उसमें वो हिंदी भी आएगी। तो आपकी कमांड दोनों सब्जेक्ट्स में बहुत अच्छी होनी चाहिए, यानी कि इंग्लिश और हिंदी दोनों में आपकी अच्छी कमांड होनी चाहिए, ठीक है। तो इसी चीज को मद्देनजर रखते हुए हमने अपना सिक्स्थ बैच लॉन्च किया है HP Police Sub-Inspector का, क्योंकि हम लास्ट फोर मंथ से ऑलरेडी प्रेपरेशन करवा रहे हैं सब इंस्पेक्टर की, ठीक है। जैसे कि एंटिसिपेटेड था कि इसका एग्जाम आएगा ही आएगा, ट्वेंटी एटीन में आया था, नाइनटीन में इसका पेपर टू हुआ था, उसके बाद लॉकडाउन हुआ था, तो लॉकडाउन के बाद पेपर नहीं आया था इसका। अगर आप पिछले साल की अगर फ्रीक्वेंसी देखोगे तो 15 में पेपर आया था, 18 का पेपर है, 14 में पेपर आया था इसका। तो इस साल तो एक्सपेक्टेड ही था कि इसका एग्जाम आएगा ही आएगा। जैसे पटवारी का पेपर है वो एक्सपेक्टेड है कि आएगा इस साल, ठीक है ना। तो उसी तरीके से हमने चार महीने पहले से ही तैयारी करवानी शुरू कर दी थी। पाँच बैच हम ऑलरेडी रन कर रहे हैं, जिसमें ऑलमोस्ट 300 स्टूडेंट्स हमारे साथ ऑलरेडी जुड़ा हुआ है, जिसमें से तीन बैच हम ऑलरेडी फुल फ्लेज फिनिश कर चुके हैं। बाकी दो बैच कंटिन्यूशन में है, जैसे कि मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था। तो ये जो सिक्स्थ बैच है, ये हम सेकंड ऑफ़ अक्टूबर को शुरू करने वाले हैं अब, ठीक है? तो इसकी पूरी डिटेल आज मैं शेयर करूँगा आपके साथ। कल भी मैंने थोड़ा सा इसके बारे में बताया था। आज मैं पूरा टाइम टेबल भी डिस्कस करूँगा कि क्या क्या इसका टाइम टेबल रहेगा, किस तरीके से आपने प्रेपरेशन करनी है ताकि आपके बेसिक कंसेप्ट भी क्लियर हो जाएँ, आपके प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी हो जाएँ, प्रीवियस ईयर पेपर भी आप साथ में डिस्कस कर लो, प्लस टेस्ट सीरीज़ भी आप अच्छे से दे लो, ठीक है ना? क्योंकि किसी भी एग्ज़ाम की अगर आपने तैयारी करनी है ना तो चार चीज़ें चाहिए होती है बेसिकली। बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए, बेसिक चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, ठीक है? उसके अलावा आपका जो प्रैक्टिस क्वेश्चन है वो अच्छे से आने चाहिए, प्रीवियस ईयर पेपर का आपको पता होना चाहिए, और लास्ट में जो बचता है दैट इज़ टेस्ट सीरीज़. तो इन सबको मिला के हमने फुल फ्लेज ही एक बैच जो है वो स्टार्ट करा है, ठीक है जी। तो इसमें क्या क्या चीजें हैं, पहले एक बार फिर से नोटिफिकेशन की तरफ़ नजर मार लेते हैं ब्रीफली, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से एज लिमिट है, ये देखो एज लिमिट लिखी हुई है 21 टू 26। कोई एज को रिलैक्सेशन का कुछ भी नहीं है अभी तक। जब तक पूरी नोटिफिकेशन नहीं आती है तब तक इसको आप 21 टू 26 ही मान के चलिए, ठीक है। सेकंड, इसमें जो वैकेंसीज हैं वो है मेल के लिए 18 और फीमेल के लिए 10। तो टोटल जो वैकेंसीज है वो 28 हैं, है ना। अगर आप जनरल कैटेगरी भी देखोगे तो जनरल कैटेगरी मेल के लिए 9 वैकेंसीज और फीमेल के लिए 5 वैकेंसीज, ईडब्ल्यूएस के लिए मेल के लिए 2 वैकेंसीज, ईडब्ल्यूएस फीमेल के लिए 1 वैकेंसी, ठीक है। ओबीसी के लिए 3 वैकेंसीज है, ओबीसी के लिए एक वैकेंसी है। अगर हम बात करें शेड्यूल कास्ट की तो शेड्यूल कास्ट की मेल वैकेंसीज 3 है और यहाँ पे शेड्यूल कास्ट की 2 वैकेंसीज है, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमारे पास टोटल 28 वैकेंसी रहती है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट देखो, अगर हम बात करें फिजिकल स्टैंडर्ड की तो लास्ट क्लास में मैंने ये भी आपको बताया था ओबीसी और जनरल कैटेगरी के लिए जो हमारे पास रहेगा, सॉरी यहाँ पे अगर हम बात करें जनरल और ओबीसी कैटेगरी के लिए तो हाइट के जो स्टैंडर्ड्स रहेंगे that is 5 feet 6 inches for male and 5 feet 2 inches for female. Similarly अगर schedule caste and schedule tribes की बात करें तो उसमें 5 feet 4 inch for male, 5 feet for female. अब इसमें एक चीज मैं आपके साथ जो थोड़ी सी करना चाहूँगा <coughs> दैट इज जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है, ठीक है, वो यहाँ पे रहेगी, ठीक है। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन यहाँ पे आएगा, ठीक है, वो शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स में नहीं काउंट होगा, तो उसके लिए भी यही हाइट रहेगी, ठीक है। और यहाँ पे भी जनरल ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस, ठीक है, ये सेम रहेगा चेस्ट का भी। अगर हम बात करें फिजिकल एफिशिएंसी जो टेस्ट होगा तो उसमें साढ़े साढ़े छह मिनट में टोटल 1500 मीटर दौड़ है आपकी मेल के लिए और 800 मीटर है 4 मिनट 15 सेकंड के लिए अपना फीमेल कैंडिडेट्स के लिए, ठीक है। तो ये एक चांस मिलेगा आपको, ये करना है। उसके बाद आएगा high jump and broad jump. High jump की बात करें तो मेल के लिए है हमारे पास 1.25 मीटर एंड फीमेल के लिए 1 मीटर, ठीक है जी। और अगर हम बात करते हैं ब्रॉड जंप यानी कि लॉन्ग जंप की, तो लॉन्ग जंप की बात करें तो चार मीटर है मेल के लिए, तीन मीटर है फीमेल कैंडिडेट के लिए, ठीक है। अब इसमें जो लास्ट चीज है इसको पढ़ना ध्यान से, <coughs> इसमें भी काफी स्टूडेंट के डाउट्स थे, इसको पढ़ना एक बार, ठीक है। अब देखो बच्चे, जो स्टूडेंट्स या जो कैंडिडेट्स हिमाचल से बिलोंग करते हैं, ठीक है, मान लो <coughs> अगर आप हिमाचल से बिलोंग करते हो तो ये आपके लिए नहीं है, पहली बात तो आप इसको स्किप करो, ठीक है। बोनाफाइड जो हिमाचली हैं उनके लिए ये लाइन नहीं बनी है, ये उनके लिए जो आउटसाइडर हिमाचली है, सॉरी आउटसाइडर है जो है ना, जैसे मान लो कोई पंजाब से बिलोंग करता है, कोई हरियाणा से बिलोंग करता है, कोई चंडीगढ़ से बिलोंग करता है, अगर उसको ये एग्जाम फिल करना है तो उसके लिए बताया गया है कि tenth class and plus two जो है वो आपकी विद इन हिमाचल होनी चाहिए, विद इन हिमाचल, चाहे सीबीएसई बोर्ड हो चाहे हिमाचल बोर्ड हो, विद इन हिमाचल आपकी ये होनी चाहिए, ठीक है ना, तब आप एलिजिबल होगे। लेकिन जिनके पास हिमाचल का बोनाफाइड है, ठीक है जी, तो वो जो रेसिडेंशियल जो सर्टिफिकेट होते हैं हमारे, ठीक है, तो उनको कोई जरूरत नहीं है इस चीज की। तो I hope ये आपको क्लियर होगा, ठीक है। यानी कि अगर आप मान लो हमीरपुर से हैं या कांगड़ा से हैं, आपकी स्कूलिंग चाहे जहाँ मर्जी हुई हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर आपके पास बोनाफाइड है तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो इसको आप बिल्कुल भी डाउट मत करिए इसमें, ठीक है जी। चलिए अब नेक्स्ट देखो, अगर हम बात करें इसमें जो पेपर होगा एक ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर होगा पहला 200 नंबर का, ठीक है, जिसमें आपको पूछा जाएगा एक तो history, geography, polity, economy, science, इसके अलावा एचपीजी के, करंट अफेयर्स, रीजनिंग, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश, ये आएगा 200 नंबर का पेपर। दूसरा फिजिकल स्टैंडर्ड होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, जिसमें आपकी हाइट, चेस्ट मेजर करी जाएगी। देन आफ्टर रेस होगी 1500 मीटर की मेल के लिए, 800 मीटर की फीमेल के लिए। फिर आपका हाई जंप और ब्रॉड जंप होगा। हाई जंप का मैंने आपको बता दिया था चार मीटर मेल के, सॉरी हाई जंप का 1.25 मीटर आएगा मेल के लिए, वन मीटर आएगा फीमेल के लिए। और अगर हम बात करें ब्रॉड ब्रॉड जंप की, यानी कि लॉन्ग जंप की, तो उसमें मेल के लिए रहेगा चार मीटर और फीमेल के लिए रहेगा तीन मीटर, ठीक है। तो ये हो गया physical efficiency test. Then after आपका सब्जेक्टिव पेपर होगा सौ नंबर का, यानी कि रिटन टेस्ट होगा, डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, जिसमें हिंदी और इंग्लिश के ऊपर आपको पूछा जाएगा, ठीक है ना, यानी कि इसमें आपको प्रेसी राइटिंग होगा, एसे राइटिंग वगैरह के क्वेश्चंस पूछे जाएँगे। तो I hope ये चीज आपको क्लियर होगी होगी, ठीक है। देन अगर हम बात करें सिलेबस की, तो जो मैंने अभी आपको बताया था history, polity, geography, economy, science, current affairs, HP GK, reasoning, Hindi and English, तो यही सब्जेक्ट हमारे रहने वाले हैं टोटल, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं आपके साथ थोड़ा सा कंपैरेटिव एनालिसिस करूँ, 2018 का जो पेपर था इसमें 170 क्वेश्चंस पूछे गए थे, तो इस तरीके से क्वेश्चन थे। अगर आप देखोगे ध्यान से तो सबसे ज्यादा क्वेश्चन HP जीके के, उसके बाद दूसरे नंबर, ये पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे साइंस, ठीक है, तीसरे नंबर पे आता है हमारे पास करंट अफेयर, या तो करंट अफेयर कह लो तीसरे नंबर पे, या फिर कह लो हिस्ट्री। अगर मैं कंप्लीट हिस्ट्री देखूँ तो 25 एमसीक्यूज हैं भाई, तो तीसरे नंबर पे, या कह लो दूसरे नंबर पे, ठीक है। उसके बाद आएगा हमारे करंट अफेयर्स, काफी वेटेज रहती है, फिर रीजनिंग आएगी, फिर इकोनॉमी, पॉलिटी, ज्योग्राफी पंद्रह बारह ग्यारह क्वेश्चन, और इंग्लिश और हिंदी के बीस बीस क्वेश्चन, ठीक है। और इंग्लिश और हिंदी मेंस में भी रहेगी, दूसरे पेपर में भी रहेगी जो डिस्क्रिप्टिव होगा।
तो ये प्रीवियस ईयर पेपर का ट्रेंड्स है। देन देखो, अब इस चीज को टैकल करने के लिए भाई अब हमने शुरू किया है बैच सिक्स, जिसकी डिटेल मुझे आज की क्लास में शेयर करनी थी। तो पहले मैंने आपको आई थिंक फिर से सारा बेसिक बता दिया है, अब बात करते हैं इस बैच की, ठीक है। तो ये जो बैच है दोस्तों ये दो अक्टूबर को शुरू करेंगे, संडे है इस दिन। हालाँकि यूजुअली संडे को क्लासेस नहीं होती, लेकिन हमने ये बैच स्पेशली सेकेंड ऑफ अक्टूबर, अगर हम देखें तो नॉन वायलेंस डे होता है, गांधी जयंती है, तो उस दिन ही शुरू किया है, संडे है उस दिन, तो आप उसी दिन उसी दिन से ही बैच को अपना शुरू कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है जी। अब इसमें अगर मैं डिटेल्स की बात करूं तो ये कुछ हमारे पास डिटेल रहेगी पूरे कोर्स की, जिसमें ऑनलाइन कोर्स रहेगा, जिसमें रिकॉर्डेड लेक्चर होंगे, कभी भी कितनी भी बार आप कोई भी लेक्चर देख सकते हो। देन आफ्टर इंग्लिश मीडियम रहेगा पूरा का पूरा, ठीक है, हिंदी मीडियम में नहीं होगा, नोट्स आपको इंग्लिश मीडियम में मिलेंगे, पढ़ाया आपको हिंदी में भी जाएगा। जैसे अभी मैं बोल रहा हूँ हिंदी में, तो हिंदी में हर टीचर कम्युनिकेट करेगा, जो कम्युनिकेशन कम्युनिकेशन की जो लैंग्वेज रहेगी वो इंग्लिश और हिंदी मिक्स रहेगी, बट नोट्स वगैरह सारे इंग्लिश में मिलेंगे। सारे सब्जेक्ट कवर होंगे पेपर वन और पेपर टू दोनों को मिला के, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव का भी कवर होगा, सब्जेक्टिव पेपर का भी कवर होगा। उसके बाद सैटरडे को लाइव डाउट सेशन होगा, मंडे टू फ्राइडे क्लासेस होंगी, क्लासेस जो है वो मंडे टू फ्राइडे होंगी, ठीक है। दो क्लासेस मिलेंगी, टू क्लासेस आपकी रहेंगी टेन ए एम पे और टू क्लासेस आपकी रहेंगी फाइव पी एम पे। इसका पूरा शेड्यूल अभी आपके साथ मैं डिस्कस करने वाला हूं, ठीक है। सैटरडे को उसका डाउट सेशन होगा, रेगुलर क्लास में आपको टेस्ट दिए जाएंगे, ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड एमसीक्यू आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे ड्यूरिंग द कोर्स, ठीक है। और जैसे ही कोर्स खत्म होने के कगार पे होगा, जब हमें लगेगा कि हाँ अब आप रेडी हो टेस्ट सीरीज देने के लिए, तो आपके साथ आ जाएंगे, हम शेयर करेंगे टेस्ट सीरीज जिसमें ten full length mock test होंगे, ठीक है जी। तो यही तो चाहिए, देखो किसी भी एग्जाम को क्रैक करना है तो क्या चाहिए, सबसे पहले बेसिक कॉन्सेप्ट्स, तो उसके लिए रिकॉर्डेड लेक्चर्स है, ठीक है। उसके अगर डाउट हो रहा है तो डाउट्स के लिए लाइव डाउट सेशंस भी हैं। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आपको रेगुलर क्लास टेस्ट मिलेंगे तो आप एक्सेस कर पाओगे, प्रैक्टिस एमसीक्यू हो जाएंगे आपके साथ में, ठीक है ना। और जब ये तीनों चीजें हो जाएंगी तो कोर्स कंप्लीशन के बाद आपको क्या मिलेगी, टेस्ट सीरीज। तो एवरीथिंग इज इंक्लूडेड, आपको कुछ भी कोई भी मटेरियल बाहर से परचेस करने की जरूरत नहीं है। इस कोर्स में आपको हर एक चीज अवेलेबल करवाई जाएगी। इसमें पीडीएफ फाइल्स होंगी, क्लास नोट्स होंगे, ठीक है ना, प्रैक्टिस क्वेश्चंस रहेंगे, वीडियो लेक्चर्स रहेंगे, टेस्ट सीरीज रहेगी, सब कुछ इसी में ही इंक्लूडेड रहेगा, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट थोड़ा सा ये ब्रीफ डिटेल्स है आपके सामने कि सेकेंड अक्टूबर को बैच शुरू होगा, चार दिसंबर को खत्म होगा, दो महीने का बैच। और दो महीने में कैसे कवर करना आगे बताऊंगा मैं। अभी आपको लग रहा होगा दो महीने में कैसे सिलेबस खत्म हो सकता है, तो एवरीथिंग इज पॉसिबल अगर आप प्रॉपर प्लानिंग से चलो तो, है ना। अगर आप प्लान्ड हो ना तो टाइम ऑटोमेटिकली फिफ्टी परसेंट रह जाता है। अदरवाइज आपने देखा होगा कि कई स्टूडेंट्स तो तीन तीन साल भी तैयारी करते हैं, उनका क्लर्क का पेपर नहीं निकलता। रीजन क्या है, they are they are not taking any time with the planning, है ना। प्लानिंग के ऊपर उनका कोई ध्यान ही नहीं है। तो ये चीज आपने ध्यान रखनी है। वैलिडिटी की बात करें तो 365 डेज रहेगी, मतलब पेपर के बाद भी आप किसी और एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो तो सेम सिलेबस रहता है, आप इसमें देख सकते हो।
फीस स्ट्रक्चर रहेगा सिक्सटी फाइव हंड्रेड, सबके लिए सिक्सटी फाइव हंड्रेड ही है ये, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल नॉमिनल सी फीस है, हर एक चीज इसमें अवेलेबल रहेगी और डाउट सेशन रहेंगे एवरी सैटरडे। देन देखो जी, ये रहा जी पूरा आपके पास शेड्यूल कि किस तरीके से हमने आपको पढ़ाना है। तो देखो जैसे कि बैच शुरू होगा सेकेंड अक्टूबर से, ठीक है, तो हम स्टार्ट किससे करने वाले हैं, स्टार्ट हम करेंगे पॉलिटी और रीजनिंग से। तो पॉलिटी के हम आपको ट्वेल्व लेक्चर प्रोवाइड कराएँगे, रीजनिंग के आपके फोर्टीन लेक्चर्स होंगे, क्योंकि अगर आप लेवल ऑफ क्वेश्चंस देखोगे तो रीजनिंग के ज्यादा नहीं है, तो फोर्टीन लेक्चर में हो जाता है, और पॉलिटी तो आराम से ट्वेल्व लेक्चर्स में इजीली हो जाती है अगर आप सब इंस्पेक्टर के लेवल की बात करें तो, ठीक है। तो दो तारीख से शुरू होगा आठ तारीख, यानी कि छह सात दिन है ये, ये सेवन डेज हैं, ठीक है, दो तीन चार पांच छह सात, ठीक है, आठ, आठ अक्टूबर तक सात दिन हो जाएँगे। तो सात दिन में एक दिन छुट्टी होगी सैटरडे की, उस दिन डाउट सेशन होगा, बाकी छह दिन में आपके बारह लेक्चर कवर हो जाएँगे, डेली दो लेक्चर मिलेंगे आपको सुबह दस बजे, ये टाइमिंग है जी, सुबह दस बजे, समझ गए। उसके बाद रीजनिंग की बात करें, दो तारीख से लेकर दस तारीख तक ये नौ दिन होते हैं, एक डाउट सेशन लगा लो, फोर्टीन लेक्चर इसमें भी हो जाएँगे, डेली दो लेक्चर मिलेंगे, तो शाम को पांच बजे मिलेंगे वो फाइव पी एम पे, यानी कि दस से बारह आप पहले दो लेक्चर ये लगाइए, पांच छह सात ये वाले लेक्चर लगाइए, और तो बीच का टाइम है उसमें आपने क्या करना है, पॉलिटी के साथ जो हर लेक्चर के साथ जो नोट्स होंगे वो पढ़ने हैं, और इसके साथ रीजनिंग के साथ आपको प्रैक्टिस क्वेश्चन दिए जाएँगे, आपने वो करने हैं। तो ये डेली बेसिस का आपका एक शेड्यूल बन जाएगा कि हाँ डेली आपने पांच छह घंटे यही काम करना है, और सिक्स आवर्स अ डे अगर आप पढ़ रहे हो तो बहुत ज्यादा है वो, अच्छा टाइम है वो, ठीक है ना। दो घंटे लेक्चर देखा, एक घंटा इसके नोट्स पढ़े, फिर दो घंटे लेक्चर देखा, एक घंटा इसके एमसीक्यू करे, इसी तरीके से धीरे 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 आपका बेस बनना शुरू हो जाएगा। उसके बाद फिर हम रखेंगे हिस्ट्री और ज्योग्राफी को, हिस्ट्री और, सॉरी हिस्ट्री और इकोनॉमी को। हिस्ट्री बहुत ज्यादा एक इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट होता है, तो ये कभी भी आपको बर्डन नहीं देगा, हिस्ट्री कभी आपको बर्डन नहीं देगा। बट इकोनॉमी ये थोड़ा सा टेक्निकल सब्जेक्ट है, जिन्होंने कभी पहले नहीं पढ़ा है उनको बहुत प्रॉब्लम आती है इसको पढ़ने में, तो इसीलिए हमने हिस्ट्री के साथ इसको रखा है ताकि वो सिंक हो जाए, जो आपके ऊपर मतलब एकदम से स्ट्रेस ना आए। हिस्ट्री इजीली समझोगे, बहुत मजा आएगा आपको पढ़ने में, बट जो इकोनॉमी है, इकोनॉमी को थोड़ा सा टेक्निकल सब्जेक्ट है, ध्यान से देखना पड़ेगा आपको। तो इसके भी शाम को इकोनॉमी के लेक्चर है, ठीक है, बारह लेक्चर होंगे और हिस्ट्री के चौबीस लेक्चर होंगे, क्योंकि हिस्ट्री में आपने देखा ना पच्चीस क्वेश्चन आए थे, तो इसीलिए चौबीस लेक्चर रखे हुए हैं, जिसमें एंशिएंट हिस्ट्री, मिडाइवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री सारी कवर होगी, ठीक है, और नोट्स वगैरह सारा कुछ आ जाएगा इसमें। उसके बाद देखो साइंस के लेक्चर्स होंगे, फिफ्टीन लेक्चर्स है साइंस के, जिसमें आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, डिसीजेज के बारे में सारा कुछ इसमें मेंशन होगा, ठीक है। उसके बाद आएगा एचपीजी के मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्टी क्वेश्चन आए थे पिछली बार, तीस लेक्चर रखे हैं हमने इसके कि पूरी एचपीजी के पढ़ाएँगे, यही आपको मेन एज देगा, ठीक है। तो हाई लेवल की प्रॉपर एचपीजी के कुछ नहीं छोड़ेंगे इसमें, हम सारा कुछ ही करेंगे, थर्टी लेक्चर्स आपको इसमें मिल जाएँगे। देन आफ्टर आएगा हिंदी और इंग्लिश, हिंदी और इंग्लिश के ट्वेंटी ट्वेंटी लेक्चर्स हैं, और ये वाले lecture it can they can be increased, ये इंक्रीज भी हो सकते हैं क्योंकि इसमें आपको डिस्क्रिप्शन का भी रहेगा, सॉरी डिस्क्रिप्टिव का भी रहेगा, ठीक है। और लास्ट में यहाँ पे बचा ज्योग्राफी, ज्योग्राफी के फिफ्टीन लेक्चर्स।
समझ गए जी? तो इस तरीके से हमने पूरा प्लान किया है। ऐसा नहीं है कि रैंडमली हम आपको रिकॉर्डेड थ्रो कर देंगे, बिल्कुल प्लान। हम आपको एक एक करके लेक्चर प्रोवाइड करेंगे। अगर कुछ अपडेशन की जरूरत होगी तो अपडेटेड लेक्चर्स भी आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे, ठीक है, ताकि आपकी जो प्रेपरेशन की नीड है वो फुलफिल हो सके, हो सके प्रॉपर। तो अगर आप मान लो सेल्फ स्टडी भी करते हो तो अगर आप यही टाइम टेबल फॉलो करते हो ना तो बहुत अच्छे तरीके से सेल्फ स्टडी भी कर लोगे। अगर आपने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है तो रिवीजन भी आप इस तरीके से कर सकते हो। समझ गए ना बात को? चलिए अब नेक्स्ट देखो भाई, करंट अफेयर्स। इसमें सब कुछ था लेकिन करंट अफेयर नहीं थे, अगर आपने ध्यान से देखा हो तो। तो करंट अफेयर्स के लिए ये हमारी वेबसाइट रही Civilstap Himachal dot com. इसमें करंट अफेयर आता है, होम के बाद दूसरा करंट अफेयर ही है। डेली पढ़ने डेली पढ़ लो, ठीक है। इसके अलावा मंथली करंट अफेयर्स भी आते हैं हमारे पास, आप मंथली करंट अफेयर पढ़ सकते हो। बाकी जो हमारे एनरोल्ड स्टूडेंट्स होते हैं हम उनको एमसीक्यू प्रोवाइड करते हैं। ये सिर्फ पेड बैचेस में ही होते हैं स्पेशली, जिसमें हम आपको छः छः सात सात महीने के जितने भी करंट अफेयर चाहिए होते हैं उनके एक, एक साथ एमसीक्यू दे देते हैं कि डेली आप बीस बीस एमसीक्यू भी पढ़ोगे तो इजीली आपके पूरे करंट अफेयर जो है वो रिवाइज हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब हमने जो बैच शुरू किया था इसको आपने अवेल कैसे करना है। डिस्क्रिप्शन में अगर आप देखोगे तो लिंक मिलेगा आपको, डिस्क्रिप्शन में आपको कोर्स का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करो। अगर आप नए स्टूडेंट हो तो आप पहले साइन अप करोगे, लॉगिन पे क्लिक करके पहले साइन अप करोगे। अगर आपने ऑलरेडी हमारा ऐप डाउनलोड कर रखी है Civilstap Himachal, Civilstap Himachal हमारी ऐप है, तो आप लॉगिन भी कर सकते हो अपनी ईमेल आईडी बना के, पासवर्ड बना के, ठीक है ना, इस तरीके से रहेगा। क्लियर। उसके बाद अगर आप चाहो तो हमारे डेमो लेक्चर्स भी दे सकते हो पहले, तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। पहले डेमो लेक्चर्स सारे देखिए, नोट्स चेक करिए कि नोट्स कैसे हैं, आपको समझ आ रहा है या नहीं, एग्जाम की जो नीड है वो फुलफिल हो रही है या नहीं, ठीक है। तो पहले आप डेमो लेक्चर्स देखिए, फिर आप ये बैच ज्वाइन करिए, ठीक है ना। तो डेमो लेक्चर्स का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, तो इस तरीके से आपको आइकन मिलेगा। क्लियर। तो ऐसे आपको डेमो लेक्चर्स मिल जाएंगे, जैसे geography, history, polity, economy, reasoning, सबके डेमो लेक्चर्स होंगे, ठीक है। तो ये थी हमारे पास फुल डिटेल, जिसमें मैंने आपको सिलेबस भी बता दिया और सिलेबस को कैसे कंप्लीट करेंगे वो भी बता दिया। तो चार दिसंबर तक ये होगा कि एक बार आपका पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा, उसके बाद आपने प्रैक्टिस एमसीक्यू जितने हो सकते हैं कर लो। पांच हजार तो हम कमिट कर रहे हैं कि हम आपको देंगे मॉक, जो एमसीक्यू देंगे, प्लस दो हजार एमसीक्यू आपको मिल जाएंगे टेस्ट सीरीज में। एंड I don't think कि सेवन थाउजेंड एमसीक्यू अगर आप कर लेते हो तो आराम से उसमें से ही काफी पेपर आ जाएगा आपका, ठीक है ना। तो चलिए यहीं पे मैं आज का सेशन खत्म करता हूं। I hope आपको सारा समझ आ गया होगा। बाकी जो आपके दोस्त सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ भी ये वीडियो जरूर शेयर करना, और अगर आप नए हो तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much.